कि नमस्कार दोस्तों आर्पीम ड्राइब की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम जा रहे हैं निसान के सर्विस सेंटर अलग यह भी तो सर्विस का टाइम नहीं हुआ पर फिर भी में वापको बता हूं एक दोस्तों इसको इसको मना कर दिया था कि यह कोई एशू नहीं है जबकि दोस्तों यह कोई यह इंपक्टरिंग डिफक्त है कोई कई लगताए कि यह कोई कॉछ स्वाट है एक चुली क्योंकि मैंने अभी मारुद्य के बिवी कुछ गार् जैसे वेगनार हो गई जो आ रहा है उसमें भी इसी तरे का इस्टेरिंग फीडबैक है दोस्तों वह वापस नहीं लोटते हैं जहां जीधर आपने गुमा दिया उसको उधर ही उसी दिशा में रहते हैं ठीक है तो इसके इस्टेरिंग की दिक्कत को तो मैंने अल्रेटी एक अब मुझे दोस्तों वहां से कोई रिस्पॉंस नहीं मिलता था सर्विस निशान की तरफ से तो अभी लाश्टियर ही ट्रांस्पोर्ट मिनिस्ट्री ने एक पोर्टल लॉंच किया था उसमें अगर आपको अपने आपकी गाड़ी में कोई ऐसी प्रॉब्लम है जो मास्क जो बल्क लोगों को यह प्रॉब्लम फेस और यह और कम्पने उसकी तरफ से अगर कोई सुनवाइद नहीं कर रही है तो उसमें एक पोर्टल है वहां पर आप जाके आपनी प्रॉब्लम को रख सकते और वहां पर आपके कंप्लेयंट को लांच कर सकते दोस्तों तो उसका करने के तकरीबन 15-20 दिन बाद में मेरे पास में सोरूम से गॉल आ गया कि सर आपने कोई कंप्लेंट रेस किया उसमें आपके स्टेडिंग में दिखकर है तो आप आईए और हमें चेक करेंगे क्या दिखकर है तो मैंने का चलो ठीक है सर अपना कुछ कंप्लेंट काम कर गई पर चोब ड़ोट ऑब इस दिन आपको दिखाने की धी कि यह कंप्लेंट जो है सवर्मेंट ऑफ यह पास पहुंची है तो थो डिकारी को तो दोस्तों भी मिए यह वही पर यह लोग क्या करते हैं इसमें देखते हैं नेगलीं करते हैं या कुछ इसका स्लूशन देते हैं व तक यह उटो मावाल इंडेस्ट्री लेटे लेटेस वीडियो आप तक जल से जल पहुंच सके तो दोस्तों अभी चल रहे हम सर्विस सेंटर पर बात करेंगे अगर वो वीडियो शूट करने के इजादत देंगे तो हम शूट करेंगे अधर वाज आपको जो भी अपडेट हो करेंगे दोस्तों इस ट्रिप देखिए पहला रीसेट और यह वापिस से खीक हो गई है लगबग लगबग इसमें कि देश कि अठावन किलोमेटर चल चुकी है और अभी प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रही है अब वह उस टाइम पर बता नहीं क्यों इसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई थी उसका तो अभी जाके बात करेंगे कि वह ऐसा क्यों हो रहा है इसमें कि ट्रिप रिसेट हो प्रॉब्लम्स के बाद में तो फिर्से ठीक हो गई है लेकिन यह ऐसा होना नीजे दोस्तों मुझे कुछ कमेंट्स भी आएं प्रीवेस वीडियो पे कि इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो ट्राइबर है उसमें भी यह प्रॉब्लम थी और उसे के पार इसमें लगाए ग प्रॉब्लम्स के बात करेंगे उसमें इसमें को रिले विले का दिक्कर बता रहे थे वह बैटरी इसे कुछ वायर हटाके और वापस से उनको जोडें तो इस तरह का कुछ बताया था उन्होंने देखते हैं अभी कि क्या रहता है कि सर्वीस सेंटर पर जाते हैं फिर बात क तो भाईयो फाइनली जो इस्टेरिंग का प्रॉब्लम था वो रेक्टिफाइब कर लिया है कंपनी ने अला कि उन्होंने मुझे वीडियो नहीं बनाने दिया अंदर तो अंधर हाला कि मैंने जो उनको टेस्ट करवाया था तब मैंने वीडियो बनाया था उसकी क्लिप में तो फिर द्रेत विए डाल दूगा। यह वो बुट सर बोज़ देरी वो बुट सित रनाँ स्टमपर्पट कि दास बोज़ को बुट सस्कित कि विए्पयोग कि यॉचक्छ आफे हुच्छ सिताय jetzt विए्पयोग बुट विए्वपयोग कि रिए लेकिन अंदर मुझे कुछ भी वीडियो बनाने ने दिया उन्होंने पूरा ये डैश बोर नीचे से इसमें टेकनिकल कुछ प्रॉब्लम है और उसका पार्ड जो है वह अभी अवेलेबल नहीं है क्योंकि वह डिमांड में नहीं है यानि कि वह रेक्टिफाई जो अभी ऐसा कुछ इसू आया निके सामने इस्टेरिंगा उन्होंने बुला और करेंगे हम यहां से और और करेंग दूसरी जो बात है कि जो यह जो ट्रेप री सेट दो यह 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 लोग कहे रहे हैं इसमें आपने प्रॉब्लम जो है कि आ रही है तो कहे रहे हैंसे में आ रही होती और अगर कंपनी बेजूंगा तो वारंटी कर सकते हैं आपकी क्योंकि आपने आफ्टर मार्केट में एक्सेसरी लगवाईजे तो वारिंग की जो वारंटी है वो वारंटी हो जाएगी वो यह कह रहे हैं इसको एक बार सेंटर लोगिंग को हट वा लीजिए और फिर यह चेक अब दोस्तों इसमें क्या सचा यह क्या नहीं वह तो भगवानी जाने लेकिन अभी इस प्रॉब्लम का रिजोलुशन मेरे पास में इन्होंने नहीं दिया है देखेंगे अगर ज्यादा परिशान करेगा तो इसमें भी एक बार सेंटर लोगिंग भी चलाएंगे इसको और देखेंगे कि अगर प्रॉब्लम परसिस्ट करती है तो फिर जो सॉलिशन होगा वो करवाएंगे कंपनी में और दोस्तों एक्चली इनका जो बिहेवियर था दोस्तों मैं बता हूं इनका वो काफी जो सर्विस मैनेजर थे वो काफी अच्छे से उन्होंने से और उसके अक्वाडिंग वो रिप्लाइ कर रहे तो ओवर जो रिस्पॉंस था मुझे ठीक लगा दोस्तों अब यह देखिए दोस्तों यह जो प्रॉब्लम थी स्टेरिंग की हो तो इन्होंने रेक्टिफाइब कर लिए और मान लिए कि हाँ इस स्टेरिंग में जाके मैंने जो यह किया था वह गवर्मेंट के पॉर्टल पर जाके कंप्लेंट की थी रेज वहां से मुझे रेस्पॉंस मिला इन कंपनी वालों का और इन्होंने यह चीज मंगा अब यह जो मैं अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बना के बता हूं कि मैंने वहां पर कै आप मुझे कमेंट सेक्षिन में बताइएगा तो मैं वह भी वीडियो अपके लिए बना दूंगा दोस्तों ठीक है नहीं तो मैं आपको लिंक तो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां से आप जाके लिंक पे क्लिक करके और आप अपनी कंप्लेंट कर सकते हैं अगर को काफी अच्छा इन्होंने इनिशेटिव लिया है कि अगर आपकी कंपनी नहीं सुन रहे तो आप यहां पर भी अपनी कंप्लेंट कर सकते हैं उससे आपको जो प्रॉब्लम है वहां पर सुनी जाएगी और अच्छे से ट्रीट किया इन लोगों ने मुझे पहले जब मैंने अब 13 साल बाद में अगर गाड़ी इस तरह की आप कर रहे हो तो इसमें नगी दोस्तों यह मैनुफेक्ट्रिंग डिफेक्ट नहीं मत आता था हूं आपको अभी जो नहीं लेटिस्ट वैगनार्स आ रही है मारुदी की जो गाड़ियां आ रही है उसमें भी यह दिक्कत आ करें हो तो उसमें यह जो टेक्निकल ग्लिच यह नहीं होने चाहिए अगर आप कॉस्मेटिक ली कुछ फीचर्स को कम कर सकते हो वह समझ में आती है लेकिन इस तरह से लाइफ ट्रेटनिंग अगर फीचर्स आप अगर गाड़ी में डालेंगे तो यह कहीं नहीं है दोस्तों तो मेरे हिसाब से अगर इसमें एक दो फीचर और कम कर देते लेकिन टेक्निकल जो एसपेक्ट हैं से कहीं पर भी कंप्रमाइज नहीं करना था कंपनी को लेकिन इन्हों ने ऐसा किया है दोस्तों और यह माना भी है कि हां इसमें प्रॉब्लम है इस स्टेरिंग के अंदर त अगी जो बेस मोडल है उसमें प्रॉब्लम बोल रहे हैं नहीं आ रही है तो दोस्तों इन्होंने पहले डेक्टिफाइब कर लिया है लेकिन जो कस्टमर इनके पास कंपलेंड लेकिन और उसको स्टाफिशन दे रहें लेकिन यह अपनी तरफ से रिकॉल नहीं कर रहे गाड तो दोस्तों यही था एक चोटा सा वीडियो आगे की जो कारवाई होगी जैसे मेरे पास में फोन आएगा तो मैं आपको जरूर से वह वीडियो इसको कंटीन्यू करूंगा और बताऊंगा कि कैसे इन्होंने उसको प्रॉब्लम को रिजॉल किया है और कैसे यह प्रॉब्लम कि और इसको सॉल्यूशन दिया है दोस्तों तो ठीक है दोस्तों आप नेक्स पार्ट का इंतिजार कीजिएगा मेरे पास जैसे को लादर में वीडियो बनाऊंगा और आपको इसका अप्रेट दूंगा दोस्तों दोस्तों मिलते हैं इसे कि वीडियो में तब तक लिए